Welcome friend, आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ कि एक बार में एक से अधिक कपड़ों पर प्रेस कैसे की जा सकती है। हाँ जी, प्रेस की जा सकती है। जब भी हम एक एक शर्ट पर या एक एक कपड़े पर प्रेस करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हमारा बिजली बिल भी आता है और काफ़ी ज़्यादा हमारा समय भी वेस्ट होता है। तो आज कुछ ऐसी खास tips मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे आपका समय तो बचेगा ही, साथ में आपका बिजली बिल भी काफ़ी हद तक बचेगा, जिससे आपका पैसा भी बचेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक शर्ट ली है और इस शर्ट को मैंने अच्छे से फैला दिया है और इसी के अंदर से देखिए बाजू के अंदर से मैं दूसरी शर्ट की बाजू डाल रही हूँ। अब आपको समझ आने लगा होगा कि किस तरीके से हमें एक से ज़्यादा कपड़े पर हम एक बार में प्रेस कर सकते हैं। तो इस शर्ट को यानी कि दूसरी शर्ट को मैं पहली वाली शर्ट के अंदर अच्छे से एडजस्ट कर देती हूँ। बस थोड़ा सा समय हमें इसे सेट करने में लग सकता है, ज़्यादा नहीं, एक मिनट, एक मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। फिर आराम से हमारी शर्ट जब भी एक बार सेट हो जाएगी तो हम इस पर आसानी से प्रेस कर सकते हैं। या तो आप इस तरीके से एक साथ में दो शर्ट पे प्रेस कर सकते हैं या फिर एक से अधिक पे भी कर सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको एक ही बार में तीन शर्ट पर प्रेस करके दिखाने जा रही हूँ, आप देखिएगा। तो जैसे मैंने दूसरी वाली शर्ट को पहली बार शर्ट के अंदर एडजस्ट किया है, सेट किया है, उसी तरीके से मैं तीसरी शर्ट को भी कर देती हूँ। यहाँ पर मैंने तीनों शर्ट एक साथ रख ली हैं और अब मैं इस पर प्रेस करने जा रही हूँ। आप सोचोगे फ्रेंड के तीनों शर्ट पर एक साथ प्रेस कैसे अच्छे से हो सकती है, तो मैं आपके सामने दिखा रही हूँ करके। और इन बाजुओं को जो आस्तीन है इन्हें भी हमें अच्छे से इक्वली सेट कर लेना है बस। फिर अब यहाँ पर मैं आपको तीनों शर्ट दिखा देती हूँ। इस तरीके से मैं तीनों शर्ट पर एक साथ प्रेस करके आपको दिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने प्रेस गर्म करने के लिए लगा दी है बोर्ड में और अब मैं प्रेस करने लगी हूँ। तो यहाँ पर आपको अच्छे से प्रेस कर लेनी है फ्रेंड। टाइम तो उतना ही जाता है एक शर्ट में, जैसे हम टाइम लग जाता है हमें प्रेस करने में, तो वैसे ही हमारी ये दो शर्ट हैं, इनके भी जो सलवट होते हैं जो सुकड़ जाती हैं शर्ट, ये भी अच्छे से खुल जाएंगे। तो ऐसा करने से हमारा बिजली बिल काफ़ी हद तक बचता है, क्योंकि प्रेस से बहुत ज़्यादा बिजली बिल आता है। यहाँ पर मैं आगे और पीछे दोनों शर्ट को यानी कि पलट पलट के तीनों शर्ट को एक बार में ही प्रेस कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस शर्ट को पलट दी है और पलटने के बाद मैं पीछे से भी इन पर अच्छे से प्रेस कर लूँगी। और उसके बाद हमें क्या करना है वो भी मैं आपको बताती रहूँगी। इससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगी थोड़ी सी भी तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप शर्ट पे भी प्रेस कर सकते हो और आपकी जो बाजू होती है शर्ट की, इस पे भी आप आसानी से शर्ट पे ये और बाजू पर प्रेस कर सकते हो।
अब आपके थोड़ा सा मतलब डाउट ये हो रहा होगा कि इसकी जो कन्नी होती है, किनारी होती है, फिनिशिंग होती है शर्ट की, ये एक साथ करने से कैसे आएगी? जी बिल्कुल आएगी, आप देखते रहिएगा वीडियो में। उसके लिए मैं आपको एक दूसरा तरीका बताऊंगी कि हमें इसकी कन्नी किस तरीके से बंधानी है और किस तरीके से अच्छे से इस पर प्रेस कर देनी है। तो यहाँ पर पहले मैं सबसे आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि हमें इस तरीके से कन्नी बांध लेनी है, सारी शर्ट को एक साथ फोल्ड करनी है इस तरीके से और सारी कन्नी एक साथ बिठा देनी है अच्छे से, उससे ना अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी हमारी शर्ट की। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, जो हमारी शर्ट है इन सबको हमें अलग-अलग खोल लेना है। और अब यहाँ पे मैं शर्ट खोल रही हूँ, लेकिन उससे पहले मैंने यानी कि जो हमारा लाइट है प्रेस में वो मैंने बंद कर दिया, यानी कि प्रेस मैंने बंद कर दी है और प्रेस अभी भी काफ़ी ज़्यादा गर्म है फ्रेंड। आप समझते होंगे कि जब भी हम प्रेस बंद करके रख देते हैं तो उसके बाद भी काफ़ी ज़्यादा गर्म रहती है प्रेस। जो हमारी प्रेस जो गर्म रहती है तो वो तो बेकार ही चली जाती है, क्योंकि हम सबने ऐसे ही रख देते हैं। तो हमें क्या करना है, जो हमारी ये शर्ट है ये देखिए अच्छे से प्रेस हो चुके हैं, इनमें कोई भी सलवट नहीं था। अगर आपको लगता है कि आपकी शर्ट में किसी में फिनिशिंग नहीं आई है अच्छे से, बाजू में या कॉलर वगैरह में, तो जो हमारी प्रेस अभी भी गर्म रखी हुई है, जो हमने बोर्ड से निकाल कर रख दी थी प्रेस, वो हमारी प्रेस अभी भी बहुत गर्म है, तो आप इस तरीके से उसका यूज कर सकते हो। यहाँ पर आपका बिजली बिल भी नहीं जाएगा और आपकी जो शर्ट की फिनिशिंग है वो भी अच्छे से हो जाएगी। तो बस फ्रेंड, एक शर्ट में जितना टाइम लगता है उतना ही मुझे तीनों शर्ट में टाइम लगा है, क्योंकि ऐसा करने से हमारी काफ़ी ज़्यादा बिजली की बचत हो सकती है। तो कर सकते हैं ऐसा आप भी, मैं तो कर लेती हूँ भाई, सोचा चलो आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। अब मैं आपको टी शर्ट पे भी प्रेस करके दिखा देती हूँ। जो हमारे बच्चों की टी शर्ट वगैरह होती हैं तो इन पर भी हम प्रेस करते रहते हैं, चाहे स्कूल के ड्रेस हों या फिर घर में रेगुलर पहनने वाली। तो यहाँ पर भी मैं वही प्रोसेस करने वाली हूँ। सबसे पहले हमें बड़ी शर्ट यानी कि टी शर्ट लेनी है। सबसे पहले बड़ी टी शर्ट रखनी है, फिर उसके अंदर से हमें उससे छोटी वाली टी शर्ट लगानी है, फिर उसके अंदर से हमें सबसे छोटी वाली टी शर्ट लगानी है। ठीक है ना फ्रेंड, पहले सबसे बड़ी टी शर्ट, फिर उससे छोटी, फिर सबसे छोटी टी शर्ट। तो मैंने सारी यहाँ पर एडजस्ट कर दी है और आप नीचे से पकड़कर टी शर्ट को एक बार झटक दीजिए, तीनों टी शर्ट हमारी एक साथ सेट बिल्कुल हो जाए। फिर मैं प्रेस को एक बार ही गर्म करूँगी और सारी टी शर्ट पर अच्छे से प्रेस कर लूँगी। इस ऐसा करने से फ्रेंड हमारी जो टी शर्ट होती है तीनों एक साथ प्रेस अच्छे से हो जाती हैं, चाहे हम रेगुलर घर में कपड़े पहनते हों या फिर स्कूल के बच्चों के कपड़े हों। तो यहाँ पर आपको मैं दिखा रही हूँ कि तीनों टी शर्ट मैंने प्रेस कर लिया और तीनों को मैं अब अलग-अलग कर देती हूँ। और जो मैंने हमारी प्रेस है वो मैंने इसका जो है मतलब बोर्ड से निकाल के रख दी है, प्रेस अलग रख दी है मैंने, इसका जो लाइट है प्रेस की वो बंद कर दी है।
अगर आपको लगती है कि आपके कपड़े में थोड़ी सी फिनिशिंग बाकी है तो आप जो हमारी ये प्रेस है, गर्म है, इसे आप उसी तरीके से घुमा दीजिए, जैसे मैंने अभी आपको शर्ट वगैरह पे करना बताया था। तो इस तरीके से बस फ्रेंड हमारी बिजली की बचत तो होती है और हमारा काम भी फटाफट से हो जाता है। तो यहाँ पर मैं सारी टी शर्ट पर ऐसी फिनिशिंग बैठाने के लिए यहाँ पर इस गर्म प्रेस को एक बार ऐसे घुमा घुमा के इसकी ताएँ बना के रख देती हूँ सारी टी शर्ट वगैरह की। तो एक बार में मैंने तीन टी शर्ट प्रेस कर ली हैं और ये जो मैंने प्रेस थी वो मैंने अलग ही निकाल के यानी कि रख ली है, बिजली से मैंने इसे यानी कि लाइट से अलग कर दिया था। और ये तीनों टी शर्ट भी मेरी प्रेस हो गई एक बार में और मेरी जो शर्ट थी ये भी मैंने तीनों एक बार में प्रेस करके रख ली हैं। अब इसी तरीके से फ्रेंड आपको सूट और बताना चाहती हूँ मैं कि इसी तरीके से जैसे हमने ये किया है तो ऐसे ही हम सारे सूटों को भी प्रेस कर सकते हैं जो हम घर में डेली पहनते हैं, तो उनको भी हम अच्छे से प्रेस कर सकते हैं। आपका समय भी बचेगा और आपका बिजली बिल भी। फ्रेंड कहते हैं ना कि थोड़े थोड़े पैसे करके हम अपनी काफ़ी ज़रूरतें जो होती हैं अपने परिवार के, अपने बच्चों की पूरी कर सकते हैं। तो वही थोड़ा सा बस दिमाग लगाने की ज़रूरत होती है और हमारे काम जहाँ पे हमें आधा घंटा लगता है वहाँ हमारा काम पंद्रह मिनट में हो जाता है। तो बस इसी तरीके से आपको सूट पे भी प्रेस कर लेनी है। आज की वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चलते चलते वीडियो को लाइक ज़रूर करते जाइएगा। ऐसी हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए मेरे channel Pal pal real vlog को सब्सक्राइब कर सकते हो, ताकि आपको ऐसी कुछ हेल्पफुल वीडियो समय अनुसार आपको मिलती रहें। और घंटी को ऑल पर सेट ज़रूर कर दीजिएगा। फ्रेंड फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। टाटा, बाय बाय।